जय हिंद साथियों, Kuldeep Jain Official में आप सभी का स्वागत है। मैं कुलदीप स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, हम CTET के लिए चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम दिसंबर 2022 में जो पेपर हुआ था CDP के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, पेपर वन के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो इस वीडियो में अंत तक जरूर देखते रहिएगा। ये सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, साथ ही साथ हमें किस तरीके से सॉल्व करना है वो टेक, टेक्निक भी इम्पोर्टेंट होने वाली है। तो यह वीडियो आपको ओवरऑल इम्पोर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। हम CTET के लिए विभिन्न सब्जेक्ट्स की वीडियोस भी लेके आने वाले हैं और टॉपिक वाइज भी आपको वीडियोस जल्द ही चैनल पर मिलने वाली हैं। तो यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ सकते हैं। आइए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। क्वेश्चन वन है, which period marks the transitions from childhood to adulthood. बचपन से वयस्कता के परिवर्तन काल का समय कौन सा होता है? तो ऐसा कौन सा समय है जिसके बाद हम बचपन, मान लो ये आपका चाइल्डहुड है, उसके बाद आप सीधे एडल्टहुड में चले जाते हैं, तो किस समय के बाद आप चले जाते हैं ये उन्होंने पूछा है। ऑप्शन वन है प्रारंभिक बाल अवस्था, ऑप्शन टू है माध्यमिक बाल अवस्था, ऑप्शन थ्री पूर्व संक्रियात्मक अवस्था और ऑप्शन फोर किशोर अवस्था। तो ये तो सारी आपकी बचपन की अवस्थाएं हैं, लेकिन किशोर अवस्था के बाद की जो अवस्था आती है वह आती है आपकी एडोलसेंस की, या किशोर सॉरी वह आती है आपकी एडल्टहुड की। तो वह किसके बाद आती है? किशोर अवस्था के बाद आती है। तो यही आपका सही आंसर हो जाएगा कि किशोर अवस्था के बाद आप किस अवस्था में चले जाते हैं, एडल्टहुड में चले जाते हैं। एडोलसेंस के बाद आप एडल्टहुड में चले जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, which of the following would require use to gross motor skills. निम्न में से किसके लिए स्थूल गामक कौशल के उपयोग की आवश्यकता हो, होगी? स्थूल गामक कौशल मतलब आपकी जो शरीर है वह किस तरीके से पूरा का पूरा शरीर आपका उपयोग होगा। तो प्रिंट ब्रश से पेन पेपर पर प्रिंट करना, ऑप्शन बी पेपर के टुकड़ों को काटना या चिपकाना, ऑप्शन सी सुई में धागा डालना और ऑप्शन डी चलना और दौड़ना। तो आपने देखा कि ब्रश से पेपर पर पेंट करना ये आपकी स्थूल गामक क्रिया नहीं है। गामक क्रिया तो है लेकिन स्थूल गामक क्रिया नहीं है। वैसे ही इसमें भी स्थूल गामक क्रिया नहीं है और ये भी नहीं है। जब आप चलते हैं, दौड़ते हैं, तैरते हैं या फिर आ, साइकिल चलाते हैं तो ये आपकी स्थूलगामक क्रिया हो जाती है। तो ये आपका सही आंसर होगा option four walking and running, ये आपकी क्या हो जाएगी, ग्रॉस मोटर स्किल्स। अगला question friends, The first primary agent of socialization is, मतलब समाजीकरण की प्रथम संस्था है। समाजीकरण की प्रथम संस्था कौन है? फैमिली है, स्कूल है, फ्रेंड्स है या मीडिया है? तो हम पढ़ते हैं कि समाजीकरण आपकी परिवार से ही शुरू हो जाता है। समाजीकरण आपके जब आप परिवार में ही रहते हैं तो सारे लोगों के साथ मिलकर के आप एक व्यवहार बनाते हैं, बातचीत करते हैं, वहीं से आपका समाजीकरण क्या हो जाता है, शुरू हो जाता है। तो the first primary agent of socialization is your family. Family है वह आपकी क्या है, परिवार है वह आपकी क्या है, प्रथम संस्था है या प्रथम एजेंट है सोशलाइजेशन का। फ्रेंड्स आई होप ये क्वेश्चन आपको पसंद आ रहे होंगे। अगर वीडियो पसंद आ रही तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। The belief that physical objects such as dolls, cars etcetera have life like qualities is called. मतलब एक यह मान्यता कि भौतिक वस्तुएं जैसे गुड़िया, कार या सजीव गुण होते हैं, क्या कहलाती हैं? ऐसी वस्तुएं निर्जीव होते हुए भी सजीव लगती हैं, जैसे आप गाड़ी चलाते हैं, चलती है वह सजीव हो, सजीव नहीं होने के बावजूद भी उसमें चलने का गुण होता है। या फिर आपके साइड का जो बटन है वह आपके साइड को बांधने का कार्य करती है, तो वह आपका सजीव के जैसे गुण उसके अंदर आता है। तो यह गुण क्या कहलाता है, यह सोच क्या कहलाती है, पूछा है आपसे, तो वह सोच कहलाती है फ्रेंड्स जीववादी सोच। कैसी सोच कहलाती है? एनिमिस्टिक थिंकिंग, इसको बोला जाता है एनिमिस्टिक थिंकिंग। जब भी आप जो भौतिक वस्तुएं हैं और उसमें सजीव का गुण होता है, है ना, निर्जीव होते हुए भी सजीव का गुण होता है, तो वह क्या कैसी सोच कहलाती है आपकी, एनिमिस्टिक थिंकिंग। अगला क्वेश्चन, ये आपका कथन और निष्कर्ष का क्वेश्चन है फ्रेंड्स। ऐसे दो से तीन क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं हर एक पेपर में। चार वर्षीय रिया लंबे और चौड़े दो बर्तनों में एक ही समय में समान मात्रा में पानी डालते समय बर्तन की ऊंचाई और चौड़ाई को एक ही समय में ध्यान नहीं रख पाती। तो पियाजे के अनुसार रिया संज्ञानात्मक संज्ञानात्मक विकास के पूर्व संक्रियात्मक चरण में है। तो अगर एक रिया है जो चार साल की बच्ची है, वह दो बर्तन की लंबाई और चौड़ाई को एक साथ नहीं समझ पाती, तो यह जो है उसका कारण दिया है कि जीन पियाजे के अनुसार रिया संज्ञानात्मक विकास के पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में है। जो आपका जो कथन है ये तो सही है, और इसकी जो व्याख्या है उसका जो कारण है वह किसमें है, आर में है। तो ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है, क्योंकि वह किस अवस्था में है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में है, जिसमें वह मूर्त रूप से देखती है, अमूर्त रूप से नहीं सोच सकती है, है ना। तो यही कारण है कि वह लंबाई और चौड़ाई को एक साथ नहीं देख सकती है। Next question, giving cause and offering support to children as and when required is an example of. संकेत व अन्य तरीकों द्वारा बच्चों को जरूरत पड़ने पर मदद करना किसका उदाहरण होता है? तो आपको ऑप्शन दिए हैं स्कैफोल्डिंग, रीइंफोर्समेंट, कंडीशनिंग या कॉग्निटिव कॉन्फ्लिक्ट। पाठ, पुनर्बलन, अनुबंधन और संज्ञानात्मक द्वंद्व। तो आप देखते हैं कि बच्चे में एक गुण होता है, बच्चा स्वयं कुछ भी अपने आप से कुछ भी करके सीखता है, है ना, लेकिन कहीं कहीं पे वह रुक जाता है तो उसको एक सहारे की जरूरत होती है। आपने देखा होगा जैसे ही आप उसको निर्देशित करेंगे, थोड़ा सा उसको राह बताएंगे तो वह अपने आप उसमें आगे बढ़ता जाता है और वह जहां भी रुकेगा तो उसको थोड़े से सहारे की जरूरत होती है और उस सहारे को बोला जाता है पाड़, और इसको इसी को इंग्लिश में बोला जाता है स्कैफोल्डिंग। जब बच्चे को दूसरे की जरूरत पड़ती है तो उसको बोला जाता है स्कैफोल्डिंग। तो ये क्वेश्चन भी आपसे एक से दो पूछे जाते हैं, इसका आंसर हो जाएगा option number one. Next question friends, बच्चों की शिक्षा के लिए वाइगोत्स्की के सिद्धांत का अनुप्रयोग प्रस्तावित करता है। The application of Vygotsky theory to children education process, सहयोगात्मक अधिगम या कोलैबोरेटिव लर्निंग या ऑपरेट लर्निंग, रोट लर्निंग या पैसिव लर्निंग। तो बच्चा पैसिव या निष्क्रिय लर्निंग करेगा तो वह अधिक चीजें नहीं सीख सकता। उसी तरीके से रोट लर्निंग के द्वारा भी वह अच्छे से नहीं सीख सकता। जब बच्चा है वह चिल्ड्रन एजुकेशन प्रोसेस जो बच्चे में होनी चाहिए वह होनी चाहिए कोलैबोरेटिव लर्निंग, सहयोगात्मक अधिगम उसके अंदर होना चाहिए। एक दूसरे के साथ अगर किसी को जरूरत पड़ती है तो उसका सहयोग करे या दूसरे से सहयोग ले। बच्चा खुद करके सीखे, ना कि रट के सीखे, समझ के सीखे, है ना। तो वही कहलाता है आपका सहयोगात्मक लर्निंग। तो कोलैबोरेटिव लर्निंग, इसका सही आंसर हो जाएगा option one. I hope friends question पसंद आ रहे होंगे। अगर वीडियो पसंद आ रही है और क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। अगला क्वेश्चन है, in Kohlberg blank of moral development the individual strive to maintain the expectations of others rather than focus on the consequence of one's action. Kohlberg के नैतिक विकास के किस चरण में व्यक्ति अपने व्यवहार के परिणाम की बजाय दूसरों की अपेक्षा कार्य करता है? तो एक स्टेज ऐसी आती है कोहलबर्ग के अनुसार कि बच्चा क्या करता है कि अपने व्यवहार को समाज के अनुसार ढाल लेता है। उसको चिंता होती है कि मैं कुछ भी जो कर रहा हूं वह समाज को अच्छा लगे। तो यह अवस्था होती है फ्रेंड्स परंपरागत या कन्वेंशनल लेवल। परंपरागत जो अवस्था होती है इसमें बच्चा क्या करता है, बच्चा कोशिश करता है कि जो भी वह व्यवहार अपनाए वह समाज के अनुरूप हो। Next question friends, a progressive classroom is या फिर प्रगतिशील कक्षा किस प्रकार की होनी चाहिए? ऑप्शन ए परीक्षा केंद्रित, एग्जामिनेशन सेंट्रिक, तो ये नहीं होनी चाहिए। आपको मैंने कल भी बताया था जो प्रगतिशील शिक्षा है या प्रो, प्रोग्रेसिव क्लासरूम है वह इस तरीके से होती है कि जिसमें सेंटर में किसको रखा जाता है, बच्चे को रखा जाता है। सेंटर में चाइल्ड होता है और उसके इर्द गिर्द क्या होता है, हम अधिगम कराते हैं, इसके इर्द गिर्द हम लर्निंग कराते हैं। तो एग्जामिनेशन सेंट्रिक होनी चाहिए, बिल्कुल गलत है। टेक्स्ट बुक सेंट्रिक होनी चाहिए या फिर पाठ्य पुस्तक केंद्रित होनी चाहिए, ये भी गलत है। टीचर सेंट्रिक होनी चाहिए, शिक्षक केंद्रित होती है तो ये भी गलत हो जाएगा। नहीं, हमें लर्निंग, जो लर्नर है, जो हमारा शिक्षार्थी है या जो हमारा विद्यार्थी है, उसके इर्द गिर्द शिक्षा देनी चाहिए। यही प्रगतिशील कक्षा का उद्देश्य होता है। अगला question friends, Renu is counsellor at a school, which intelligence should she have to be an effective counsellor as per Howard Gardner theory. Renu एक विद्यालय में परामर्शदाता है। हावर्ड गार्डनर के सिद्धांत के अनुसार प्रभावी परामर्शदाता के रूप में उसके पास कौन सी बुद्धि होनी चाहिए? ऑप्शन ए भाषाई बुद्धि, ऑप्शन बी स्थानिक बुद्धि, ऑप्शन सी पारस्परिक और ऑप्शन डी अंतःवैयक्तिक। तो उसके पास जो बुद्धि होनी चाहिए वह होनी चाहिए इंटरपर्सनल या फिर पारस्परिक अंतःवैयक्तिक जो बुद्धि है उनके अंदर होनी चाहिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार एक शिक्षक को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान प्राइमरी स्कूल के बच्चों से संप्रेषण के लिए किस भाषा में बातचीत करनी चाहिए? According to NCP 2020, which language should a Teacher use to interact with primary school children during the teaching learning process. Option A only the regional language, only Hindi language, only English language या मदर टंग ऑफ चिल्ड्रन। तो अकॉर्डिंग टू एनसीपी 2020 राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान प्राइमरी बच्चों के लिए हमें उनके मातृभाषा, मतलब जो बच्चे हैं उनकी मातृभाषा में बातचीत करनी चाहिए, संप्रेषण करना चाहिए, जिससे हमारा जो अधिगम है वह प्रभावी हो सकता है। तो ऑप्शन 4 इसका सही आंसर हो जाएगा, mother tongue of the children, बच्चों की मातृभाषा का प्रयोग हमें करना चाहिए। अगला question, 5 year old Vaishali told her mother, mother I want a football like Amit. 5 साल की वैशाली ने अपनी माँ से कहा, माँ मुझे अमित की तरह फुटबॉल चाहिए। Responding to Vaishali her mother said only boys play with football. Vaishali की माँ जवाब देते हुए कहती है, फुटबॉल तो केवल लड़के खेलते हैं, है ना, मैं तुम्हारे लिए एक छोटी प्यारी सी गुड़िया लाऊंगी। माँ का यह जवाब क्या दिखलाता है? ऑप्शन ए है जेंडर रोल फ्लेक्सिबिलिटी, जेंडर भूमिका में लचीलापन, या लिंग समता, लिंग मतलब जेंडर इक्विटी, लिंग रूढ़िबद्धता या फिर लिंग प्रासंगिकता। तो जो उसकी माँ है वह किससे ग्रसित है? वह स्टीरियोटाइप है, जेंडर स्टीरियोटाइप है उसकी मदर। उसका जो ये कहना कि फुटबॉल है वह केवल लड़के खेलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों का नामीकरण व उन्हें वर्गों में बांटना, बच्चों का लेवल देना, मतलब बच्चा गधा है, होशियार है, और उन्हें अलग अलग कैटेगरी में बांटना क्या करेगा? अर्थपूर्ण सीखने को बढ़ावा देगा, तो अर्थपूर्ण सीखने को बढ़ावा तो नहीं देगा। बच्चों के समूह में हीनता व सीखने की लाचारी को जन्म देगा। हाँ, अगर बच्चे को आप अलग से अलग थलग कर देंगे, अलग बिठाल देंगे, तो उसके अंदर क्या होगा? हीनता का भाव उत्पन्न हो जाएगा कि मैं कुछ नहीं जानता या मैं सब कुछ जानता हूँ, इस तरीके से। सभी बच्चों में अधिगम की जरूरतों को पूरा करने की एक सकारात्मक रणनीति है, तो गलत। बच्चों में आत्म सम्मान और प्रदर्शन का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, तो ये भी गलत। इसका सही आंसर होगा बच्चों में समूह में ही, बच्चों के समूह में हीनता और सीखने की लाचारी को जन्म देगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सतत व समग्र मूल्यांकन के क्या मायने हैं? Continuous and comprehensive evaluation means विद्यार्थी की एक दूसरे से तुलना करना, तो तुलना करने के लिए हम मूल्यांकन नहीं करते। बच्चों के व्यापक विकास से जुड़ी सभी स्कूली गतिविधियों के आकलन के सभी पहलुओं को शामिल करना, तो ये हो सकता है। बाकी और ऑप्शन को भी देखेंगे। केवल शैक्षिक गतिविधियों के आधार पर बच्चों का प्रदर्शन मूल्यांकन करना, तो केवल शैक्षिक गतिविधियों के लिए हम बच्चों का मूल्यांकन नहीं करते। साल के अंत में बच्चों का मूल्यांकन करना और अगली कक्षा में पदोन्नति का निर्णय लेने के लिए मूल्यांकन, तो पदोन्नति के लिए भी मूल्यांकन नहीं होता है। तो बच्चों के व्यापक विकास से जुड़ी सभी स्कूली गतिविधियों का आकलन के सभी पहलुओं को शामिल करना सतत और समग्र मूल्यांकन का क्या होता है उद्देश्य। तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। Assessment covering all aspects of school activities related to children overall development, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, प्रभावी शिक्षक कक्षा में शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में अक्सर जांच करने वाले प्रश्नों का प्रयोग करते हैं। इससे शिक्षक को किस प्रकार का मूल्यांकन करने में मदद होती है? तो योगात्मक मूल्यांकन, रचनात्मक मूल्यांकन, मानकीकृत मूल्यांकन या मानक संदर्भित मूल्यांकन। तो आपका जो सम्मेटिव असेसमेंट है ये आपका साल भर में दो बार होता है, लेकिन पूरी साल जो चलता है वह कहलाता है आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट। आप बार बार कुछ ऐसा पूछ लेते हैं कहीं पर भी जा करके जिससे बच्चा का आप मूल्यांकन करते हैं किस चीज में ये है एवरेज है, किस चीज में कमजोर है, तो उसको बोला जाता है फॉर्मेट फॉर्मेटिव असेसमेंट या रचनात्मक मूल्यांकन। जो स्टैंडर्डाइज्ड असेसमेंट है ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका रचनात्मक मूल्यांकन। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स आई होप अगर क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरीके से हम और भी सब्जेक्ट्स के वीडियोस को सॉल्व कर, क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, उस पर भी वीडियोस आने वाली हैं, तो आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो चैनल से जुड़ सकते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, role of teacher in an inclusive classroom is to. एक समावेशी कक्षा में शिक्षिका की क्या भूमिका है? बच्चों की विविध जरूरतों का पता लगाना व उनका ख्याल रखना, हाँ तो ये हो सकता है। केवल कुछ खास विद्यार्थियों पर ध्यान देना, तो ये नहीं होगा। Give attention to some special student only, तो ये तो गलत हो जाएगा। बच्चों की उनकी अकादमिक क्षमता के आधार पर पहचानना और पृथक करना, तो वर्गीकरण तो हमें करना नहीं है, बच्चों को अलग करना नहीं है। नेक्स्ट, खास जरूरतों वाले बच्चों को विशेषज्ञ के पास भेजना, बस सुनिश्चित करना कि उन्हें अलग संकाय में पढ़ाया जाना। तो फिर से अलग करने की बात हो रही है तो ये ऑप्शन भी आपका कट जाएगा। तो एक प्रगतिशील शिक्षा, सॉरी जो समावेशी कक्षा है या इंक्लूसिव क्लासरूम है, उसमें शिक्षिका को चाहिए कि बच्चों की विविध जरूरतों का पता लगाना और उनका ख्याल रखना। Address and respond to the diverse needs of all childrens, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, विविध समूह के विद्यार्थियों के शिक्षण के दौरान एक शिक्षिका को क्या ध्यान में रखना चाहिए? हर हर विद्यार्थी को स्वीकारना व सम्मान देना, तो इसको ध्यान में रखना ही चाहिए। सांस्कृतिक विभिन्नताओं को अनदेखा, तो अनदेखा हम किसी चीज को भी नहीं कर सकते। सुसंगत प्रेषण को बनाए रखना, तो ये भी होना चाहिए। अप्रत्यक्ष निर्देश देना, तो अप्रत्यक्ष निर्देश नहीं दे सकते। विद्यार्थी को स्वायत्तता व लचीलापन देना, तो ये हो सकता है क्योंकि समावेशी शिक्षा में लचीलापन की बात कही गई है। तो हमारा आंसर हो जाएगा जिसमें एक सही है, दो सही है और पांचवा सही है। तो ये ऑप्शन तीन में मिलता है हमें, वन टू और फाइव, वन थ्री और फाइव, तो ऑप्शन सी हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला question, to cater to the specific needs of child with visual visual disability the teacher should, teacher को क्या करना चाहिए? एक विद्यार्थी जिसे दृष्टि बाधिता है की विशिष्ट जरूरतों के लिए एक शिक्षक को विविध तरह के दृश्यिक प्रस्तुतिकरण देना चाहिए, विजुअल प्रेजेंटेशन देना चाहिए। तो इसकी जब वो देख ही नहीं पाता तो उसको विजुअल जो प्रेजेंटेशन है, दृश्यिक प्रस्तुतिकरण है, उससे वह क्या देख पाएगा। कई प्रकार के स्पर्शनीय हस्त कौशल सामग्री का उपयोग करना चाहिए। Use of variety of tactical manipulative and materials, तो इसका हो सकता है। So so a lot of silent films, बहुत सी मूक फिल्मों को दिखानी चाहिए, तो मूक फिल्में दिखाएंगे वैसे भी वह देख नहीं सकता तो क्या देखेगा। अगला है बहुत सी संरचित वर्कशीट जिनमें चित्र हो देनी चाहिए, तो ये भी गलत हो जाएगा। उसको क्या करना चाहिए, कई प्रकार के स्पर्शनीय हस्तकौशल सामग्री का उपयोग करना चाहिए। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक अंतःक्रिया और मौखिक संप्रेषण में चुनौती किसका विशिष्ट अभिलक्षण है? ऑप्शन ए शालीनता, अवधान न्यूनता, अति अतिक्रियाशीलता विकार, पठन वैकल्य या गुणज वैकल्य। जैसे difficulty in social interruptions and verbal communication is a Type typical characteristics of autism, attention difficult hyperactivity disorder, dyslexia. तो डिसलेक्सिया को तो हम बोलते हैं कोई अधिगम में विकार होता है। ऐसे ही डिस्कैलकुलिया जो आपकी गणितीय संबंधित जो क्रियाएं हैं उनको करने में विकार होता है। तो जब बच्चा समाज से दूर रहता है और खुद ही अपने अंदर वह क्या करता है, संप्रेषण करता रहता है, उसको बोलते हैं स्वालीनता या फिर उसको बोला जाता है ऑटिज्म। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला, शिक्षक बच्चों को विभिन्न रंगों वाली चिकनी मिट्टी देकर कहती है कि उनके मन में जो आता है वह बनाए। इसके माध्यम से वह बच्चों में खाली स्थान को बढ़ावा देती है, क्रिएटिविटी को बढ़ावा देती है या रोट मेमोराइजेशन को, सृजनात्मकता को बढ़ावा देती है, रटने को या असहयोग को या अनुशासनहीनता को। जब शिक्षिका कहती है, शिक्षक कहता है कि कुछ भी करके दिखाएं, तो बच्चे अपनी क्रिएटिविटी के द्वारा कुछ भी नया बनाने की कोशिश करेंगे उस मिट्टी के द्वारा, ना कि जब टीचर कहे कि ये बनाओ। जब भी कोई संकेत दे करके कहता है ये बनाओ, तो वह उसको सृजनात्मकता को या क्रिएटिविटी को बढ़ावा नहीं देगा। कुछ भी बनाने को कहेंगे तो वह अपने मन से उसमें क्रिएटिविटी दिखाएगा, तो उसकी सृजनात्मकता को वह बढ़ावा देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बचपन के प्रारंभिक सालों में किसके विकास पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए? ऑप्शन ए शारीरिक कौशल तो करना चाहिए, सामाजिक कौशल इस पर भी करना चाहिए, संज्ञानात्मक कौशल इस पर भी करना चाहिए और संवेगात्मक कौशल इस पर भी ध्यान केंद्रित करना चाहिए। अमूर्त तर्क पर नहीं, हमें यहाँ पे मूर्ख, मूर्त तर्क पर क्या करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए। बाकी ये चार सही हैं, ये पांचवा गलत है, तो ऑप्शन सी में ये चार आपको देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, रचनावादी कक्षा में अर्थपूर्ण सीखना क्या होगा? अर्थपूर्ण सीखना मतलब आप क्या कर सकते हैं, कंस्ट्रक्टिव क्लासरूम में मीनिंगफुल लर्निंग क्या होगी? ऑप्शन ए जानकारी के भंडार व उपार्जन से होता है, तो आप जानकारी के भंडार से क्या करेंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे वहां पे, तो ये गलत हो जाएगा। अन्वेषण व अंतःक्रिया के द्वारा खोज, है ना, is the process of discovery through exploration and interaction, तो ये हो सकता है। इनाम व सजा का प्रयोग से होता है, तो ये गलत है। इनाम देने से क्या होगा, बच्चे उसकी ओर आकर्षित तो होंगे लेकिन उसका रचनात्मक विकास नहीं हो पाएगा। बारंबार वेदन और अभ्यास, है ना, taking place through the repeated practice and drill. इससे क्या होगा, रटने वाली चीजें बढ़ेंगी। तो इसका सही आंसर होगा, है ना, is the process of discovery through exploration and interaction. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षिका एक बच्ची जो एक अवधारणा को समझने में असमर्थ है के साथ मिलकर काम करती है, उसे इशारा देते हुए यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इसको अभी हमने देखा था कि अगर कोई बच्चा अपने मन से कोई कार्य कर रहा है और करते करते वह कहीं पे अटक जाए तो उसकी दूसरे के द्वारा सहायता करना, थोड़ा सा उसके लिए मार्गदर्शित कर देना, जिससे बच्चा क्या हो फिर से उसी काम को करने लगे, तो इसको बोला जाता है पाड़, या फिर इसी को बोला जाता है स्कैफोल्डिंग। अभी हमने ऊपर एक क्वेश्चन में देखा था स्कैफोल्डिंग क्या कहलाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाड़। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक शिक्षिका कक्षा को संवादात्मक बनाने के लिए बच्चों के आपस के पर्यावरण से उदाहरण शामिल करती है। सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ की सीखने के में महत्वपूर्ण भूमिका है, तो ये इसका तर्क दिया है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, वह क्या करती है कि संवादात्मक बनाने के लिए आसपास के पर्यावरण को शामिल करती है, तो ये तो सही है। और क्योंकि सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भों में सीखने की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, ये भी सही है। तो इसका मतलब हो जाएगा आपका ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा friends option A, option A इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से क्या बच्चे के समस्या समाधान में बाधा उत्पन्न करेगा? आपको बताना है कि what is pose as a hindrance of a child in solving a problem. समस्या को सही से पहचानना, तो ये उसको बाधा तो नहीं बनेगा, ये इसके लिए एक गुण है। समस्या को स्पष्टता से परिभाषित करना, तो ये भी बाधा नहीं बनेगा। पहले सुलझाई गई मिलती जुलती समस्याओं के बारे में सोचना, तो ये भी बाधा नहीं करेगा, है ना। वस्तुओं के इस्तेमाल के पारंपरिक तरीके से स्थिर रहना, एक ही तरीके से हर एक समस्या को सुलझाना, यह बाधा बन सकता है क्योंकि सभी चीजें एक ही तरीके से नहीं सुलझती। Remembering fixed at use objects in a conventional manner, तो ये इसका क्या हो जाएगा, समस्या समाधान में एक बाधा उत्पन्न करेगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, विद्यार्थियों द्वारा की गई गलतियां व त्रुटियां शिक्षकों व विद्यार्थियों की असफलता को दर्शाती है, तो ये तो गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि असफलताएं एक अपॉर्चुनिटी के रूप में या फिर सीख के रूप में हम देख सकते हैं।
बच, इसका तर्क दिया है, बच्चों में खुद से सोचने की क्षमता नहीं होती तथा उनके सीखने को सुनिश्चित करने के लिए उन्हें लगातार निर्देश देने पड़ते हैं। तो बच्चों में क्षमता होती है, ये भी गलत है। खुद से बच्चा सीख सकता है, तो ए और आर दोनों इसमें गलत हैं, है ना। तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखेंगे फ्रेंड्स, निम्न में निम्नलिखित में से कौन सा भाव नहीं है? Which of the following is not an emotion? Option A memory, option B anger, option C love, option D fear. तो फियर, लव, एंगल, एंगर मतलब क्रोध, प्यार और भय, ये होते हैं भाव या इमोशन। मेमोरी इमोशन नहीं है, स्मृति इमोशन नहीं है। यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक शिक्षिका अपने विद्यार्थी में आंतरिक अभिप्रेरणा को बढ़ावा देने के लिए क्या कर सकती है? ऑप्शन ए, हर विद्यार्थी के हर एक प्रयास की प्रशंसा करे, अवांछनीय व्यवहार को दंडित करे, जहां पर दंडित करना है, पनिशमेंट की बात आती है तो वो ऑप्शन गलत हो जाएगा। विद्यार्थी में प्रतिस्पर्धा, प्रतिस्पर्धा या कंपटीशन की अगर बात आए तो वो ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। बच्चों को सीखने के आनंद में की अनुभूति को प्रोत्साहित करे, तो सीखने की आनंद मतलब encourage children to experience joy of learning, तो ये सही आंसर हो जाएगा आपका कि बच्चे अगर कोई भी चीज सीखने में आनंद की अनुभूति करते हैं, उसमें जॉय महसूस करते हैं, तो वह ज्यादा अच्छे से सीख पाएंगे। तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं friends, overall physical and mental well being of the child blank learning. बच्चों का समग्र शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य अधिगम खालिस्तान क्या होगा कि शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य अधिगम बच्चों को प्रभावित नहीं करता, करता है भाई, बच्चों में बाधा डालता है, है ना, ये भी नहीं होगा, से संबंधित होगा, तो बच्चों को सुसाधित करता है, है ना, यह क्या करेगा, बच्चों को सुसाधित करेगा। ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो है overall physical and mental wellbeing of children facilitates learning, है ना, इसको क्या करेगा, सुसाधित करेगा। यदि आपका शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य अच्छा है तो आप अच्छे तरीके से कोई भी चीज सीख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, रूही का मानना है कि उसने ठीक से पढ़ाई नहीं की थी, जिसके कारण उसके विज्ञान में परी-, विज्ञान की परीक्षा में अच्छे नंबर नहीं आए, जबकि वह विज्ञान में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकती है। रूही अपने प्रदर्शन का आरोपण किस कारण को कर रही है, किस कारक को कर रही है? ऑप्शन ए पर्यावरणीय कारण, योग्यता की कमी, कोशिश की कमी या कठिन भाग्य।
तो उसको पता है कि वह और अच्छा कर सकती है, शायद कोई कमी रह गई है उसकी कोशिश करने में। तो योग्यता तो उसमें थी, वह अच्छा कर सकती थी, पर्यावरण कारण कोई ऑप्शन होता नहीं है, भाग्य भी इसमें कोई कारण नहीं बनेगा। तो जो मेन कारक है वह होगा कोशिश की कमी, क्योंकि उसने यही कहा है कि उसने थोड़ी और कोशिश करी होती तो वह और अच्छा कर सकती थी। तो friends, I hope child development and pedagogy CDP के हमने 30 क्वेश्चन को डिस्कस किया है, ये आपको पसंद आए होंगे। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आगामी जो भी वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। तो फ्रेंड्स, सब्जेक्ट वाइज जैसे आपका हिंदी, इंग्लिश, आपकी ईवीएस है, विज्ञान, मैथ्स, सारी वीडियोस आपको यहीं पर मिलेंगी। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपसे जल्दी मिलते हैं इसी तरीके की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।